दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक नया पैन कार्ड अप्लाई करके दिखाऊंगा कि अगर आपको भी एक नया पैन कार्ड बनाना है तो आप लोग घर बैठे अपना नया पैन कार्ड कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, नया पैन कार्ड बनाने में आप जो भी फोटो चाहेंगे वो आपके पैन कार्ड पे आएगा और जो भी सिग्नेचर चाहते हैं वो आप अपने पैन कार्ड पे ला सकते हैं। दोस्तों, पैन कार्ड बनाने के लिए इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों को आना होगा। इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से आ सकते हैं या आपको सिंपली गूगल ओपन करना है और गूगल पे आपको सर्च करना है पैन कार्ड अप्लाई ऑनलाइन। जैसे ही आप लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने online service dot N S D L dot com का वेबसाइट आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एन एस डी एल के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे, जहां से आप एक नया पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन में सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि एप्लीकेशन टाइप, आप किस प्रकार के एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे न्यू पैन है इंडियन सिटीजन के लिए और न्यू पैन है फॉरेन सिटीजन के लिए। अगर आप पैन कार्ड में करेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पे change of correction in existing PAN data, तो आपको यहाँ पे simply new PAN Indian citizen के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे कैटेगरी बोलेगा, कैटेगरी में आपको सिंपली यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अप्लीकेंट इंफॉर्मेशन पूछेगा, इसमें सबसे पहले आपको जो है ना टाइटल बताना है। टाइटल आपके अनुसार जो लगता है, जैसे श्री किसी में लगता है, किसी में श्रीमती लगता है, किसी में कुमारी लगता है, जो आपका टाइटल है यहाँ से टाइटल सेलेक्ट करेंगे। टाइटल सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना नाम फिल करना होगा। नाम में सबसे पहले लास्ट नेम या सरनेम यहाँ पे फिल करना होगा, फिर यहाँ पे बीच में आपको फर्स्ट नेम फिल करना होगा, उसके बाद यहाँ पे मिडिल नेम फिल करना है। यानी कि अगर आपका नाम मान लीजिए कि ऋतिक कुमार है तो आप यहाँ पे लास्ट नेम में कुमार फिल करेंगे और फर्स्ट नेम में यहाँ पे ऋतिक फिल करेंगे। अगर आपका नाम ऋतिक कुमार सिंह है तो आप लास्ट नेम में सिंह फिल करेंगे और फर्स्ट नेम में ऋतिक फिल करेंगे और मिडिल नेम में कुमार फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ बताना होगा, जो कि आपको टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग या आधार कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक वैलिड ईमेल आईडी लिखना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एक वैलिड मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन को टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पे I am not robot के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लोडिंग लिखेगा और बोलेगा कि योर एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली, आपका एक टोकन नंबर जनरेट हुआ है। इस टोकन नंबर को आप यहाँ से क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। ये टोकन नंबर आपका जो है ना तीस दिन के लिए वैलिड है। अगर आप यहाँ से लॉग आउट हो जाते हैं या किसी कारणवश पैन कार्ड अप्लाई नहीं करते हैं तो आप इस टोकन नंबर से फिर से जो है ना नया पैन कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको रजिस्टर करने की कोई जरूरत नहीं है, आप यहीं से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपको continue with PAN application form के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे submit digitally through e K Y C e sign paperless. इसमें ये होता है ना कि जो आपके आधार कार्ड पे फोटो होता है वहीं आपके पैन कार्ड पे फोटो आता है और इसमें आपका कोई सिग्नेचर पैन कार्ड पे नहीं आता है। दूसरा वाला ऑप्शन है यहाँ पे submit scan image through e sign. इसमें ये होता है कि आपके आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर से आपका जो है ना ई साइन करा लिया जाता है, यानी कि ऑथेंटिकेट करा लिया जाता है और इसमें आपको जो है ना अपने मन के मुताबिक फोटो और सिग्नेचर पैन कार्ड पे अपलोड करने का मौका दिया जाता है। तो सबसे बेहतर ऑप्शन यही है दो नंबर वाला। और तीसरा है फॉरवर्डेड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट्स फिजिकली, यानी कि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप ये वाला ऑप्शन चूज करेंगे इस ऑप्शन में ये होता है ना कि आपको इनके ऑफिस में फिजिकली डॉक्यूमेंट्स, एप्लीकेशन फॉर्म और आधार कार्ड का जीरोक्स भेजना होता है। तो मेरा सलाह यही रहता है कि आप लोगों को दो नंबर वाला option submitted scan image through e sign वाला ऑप्शन आपको चूज करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे में यहाँ से आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप फिजिकली पैन कार्ड अपने घर पे मंगाना चाहते हैं, तो आप अगर यस के ऊपर क्लिक करेंगे इसका मतलब है कि आपको एक सौ सात रुपए का पेमेंट करना होगा और इसमें जो है ना आपको फिजिकली पैन कार्ड आपके घर पे भेजा जाता है। ये ऑप्शन आपको टिक करना ही होता है, नहीं तो बाद में आप फिर से ज्यादा पैसा देना होता है। अगर आप नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आप यस के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे बोलेगा कि इंटर आधार लास्ट फोर डिजिट, यानी कि आप अपने आधार कार्ड के लास्ट के चार नंबर यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद जो आपका आधार कार्ड पे नाम है वो नाम आप यहाँ पे फिल करेंगे। ये फिल करने के बाद आपने जो यहाँ पे नाम फिल किया है रजिस्ट्रेशन करते टाइम पे, जैसे कि नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, ये सब यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा। अब आपको सिंपली यहाँ पे जेंडर चूज करना है, तो यहाँ से आप अपना जेंडर चूज कर लेंगे। जेंडर चूज करने के बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा कि क्या आपको दूसरा कोई नाम से जाना जाता है। अगर जाना जाता है तो आप इसको यस करेंगे और यहाँ पे उसका जानकारी देंगे। अगर आपका नाम कभी चेंज नहीं हुआ है, आपका एक ही नाम है, तो आप सिंपली इसको नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे बोलेगा क्या आपकी मम्मी सिंगल पेरेंट्स है, आपके पापा नहीं है, तो इस वाले केस में जो है ना आप यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो आप इसको सिंपली यहाँ पे नो ही रहने देंगे अगर आपके केस में ऐसा नहीं है तो। फिर यहाँ पे आपको जो है ना फादर्स नेम फिल करना होगा। फादर्स का सबसे पहले लास्ट नेम फिल करना है, जैसे कि आप अपना नाम फिल किए हैं। फिर यहाँ पे बीच में आपको फर्स्ट नेम फिल करना है और फिर यहाँ पे लास्ट में आपको मिडिल नेम फिल करना है। आप अपने आधार कार्ड के अनुसार आपके पापा का नाम फिल कीजिएगा और यहाँ पे फिर आपको माँ का नाम फिल करना है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो फिल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ दीजिएगा। फिर यहाँ पे मदर्स का लास्ट नेम फिल करना है, यानी कि सरनेम, और फिर यहाँ पे बीच में आपको फर्स्ट नेम फिल करना है माँ का, और फिर यहाँ पे लास्ट में जो है ना मदर्स का मिडिल नेम फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे बोलेगा कि क्या आप अपना पैन कार्ड पे किसका नाम चाहते हैं, पापा का नाम चाहते हैं या माँ का नाम चाहते हैं। तो सिंपली आप फादर्स वाला ऑप्शन ही चूज कीजिएगा, क्योंकि ज्यादातर लोग जो है ना वो पापा का नाम ही अपने पैन कार्ड पर रखते हैं, तो आप भी यहाँ पे फादर्स नेम ही ऑप्शन चूज कीजिएगा। अगर आपके पापा नहीं है तो इनकेस आप यहाँ पे मदर का ऑप्शन चूज कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे सोर्स ऑफ इनकम बोला जाएगा। तो आप सैलरी वाले पर्सन है कि यहाँ पे बिजनेस से इनकम है आपका, कि यहाँ पे इनकम हाउस प्रॉपर्टी से है या इनकम अदर सोर्स से है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे नो इनकम वाले ऑप्शन पे चूज कीजिएगा, नहीं तो आपके जहाँ से इनकम आता है उस वाले ऑप्शन को यहाँ से चूज कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन के बारे में बताना है, तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप रेसिडेंस वाला ऑप्शन ही चूज कीजिएगा। और यहाँ पे रेसिडेंस एड्रेस आपको बताना है, जैसे कि flat, room, door, block number यहाँ पे बताइए। फिर यहाँ पे नेम ऑफ परमिस बिल्डिंग, यहाँ पे विलेज का नाम यहाँ पे आप अपना बताइए। यहाँ पे road, street, line, post office का नाम यहाँ पे आपको बताना है। फिर यहाँ पे एरिया, लोकेलिटी, सब डिवीजन का नाम आपको बताना है। फिर यहाँ पे टाउन, सिटी, डिस्ट्रिक्ट का नाम बताइए। और फिर यहाँ पे आपको कंट्री नेम सेलेक्ट करना है, तो कंट्री आप सिंपली यहाँ पे इंडिया लिखेंगे, यहाँ पे इंडिया आ जाएगा, ये सिलेक्ट कर लेना है। कंट्री सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना राज्य का नाम सिलेक्ट करना है। राज्य का नाम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड फिल करना है। जिप कोड वाला ऑप्शन यहाँ पे डिसेबल है, ये आपको छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ऑफिस एड्रेस है, अगर आपका कोई ऑफिस है तो यहाँ पे ऑफिस एड्रेस फिल करेंगे, सेम जिस तरह से आपने रेसिडेंस फिल किया है। अगर आपका कोई ऑफिस नहीं है, आप एक इंडिविजुअल अपना खुद का पैन कार्ड अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ये वाला ऑप्शन फिल करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे नीचे में आपको टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी का डिटेल्स है। सबसे पहले यहाँ पे कंट्री कोड आपको सिलेक्ट करना है, तो इंडिया का कंट्री कोड जो है वो इक्यानवे होता है, तो आप यहाँ पे इक्यानवे लिखेंगे, इंडिया आ जाएगा, ये सिलेक्ट कर लीजिएगा। एरिया एसटीडी कोड है, ये आपको पता है तो यहाँ पे फिल करेंगे, नहीं तो खाली छोड़ देंगे। टेलीफोन नंबर और मोबाइल नंबर आपने जो शुरू में रजिस्ट्रेशन के टाइम पे दिया था वो यहाँ पे फिल रहेगा। अगर आप इसमें कोई अपडेट करना चाहें, सुधार करना चाहें तो यहाँ से सुधार कर सकते हैं, नहीं तो आप इसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे रहने दीजिएगा। ईमेल आईडी जो आप फिल किए थे शुरू में ये भी यहाँ पे रहेगा। उसके बाद यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव एसएस पूछ रहा है, यानी कि अगर आप 18 साल से कम उम्र के हैं तो आप यहाँ पे इसको यस करेंगे और रिप्रेजेंटेटिव आप अपना ऐड करेंगे। ये केवल उन्हीं को यस करना है जो 18 साल से कम के हैं, जो 18 साल से ज्यादा के हैं उनको यहाँ पे सिंपली नो वाला ऑप्शन ही टिक रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, आपने जो पीछे एड्रेस फिल किया है उसके मुताबिक यहाँ पे एरिया कोड और एओ टाइप, उसके बाद यहाँ पे रेंज कोड और यहाँ पे एओ नंबर फिल होके आता है। अगर आपका ये फिल होके नहीं आता है, सिंपली केस में ये ज्यादातर लोगों में जो है ना ये फिल होके ही आता है। अगर आपने ये फिल होके नहीं आता है तो आपको यहाँ पे बताया गया है कि आप अपना एओ कोड और एओ टाइप और एओ नंबर, रेंज कोड ये यहाँ से पता कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पे इंडियन सिटीजन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इंडियन सिटीजन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपने राज्य का नाम चूज करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज करना है और यहाँ पे एरिया का नाम फिल करना है और फैच के ऊपर क्लिक करना है। तो आपका जो है ना area code, AO type, range code और एओ नंबर यहाँ पे आता है, उसको आप यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। अगर ये फिल होके नहीं आता है तो ज्यादातर केस में ये फिल होके ही आता है और सही फिल होके आता है, तो आपको कोई भी इसमें छेड़छाड़ नहीं करना है और बस आपको नीचे आना है। नीचे में यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है ना अब यहाँ पे बताना है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, यानी कि अब आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप आधार कार्ड ही अपलोड करें, तो हम यहाँ पे आधार कार्ड का ऑप्शन चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोलेगा प्रूफ ऑफ एड्रेस, तो आप यहाँ पे भी आधार कार्ड का ऑप्शन ही चूज कर लीजिएगा। तो हम यहाँ पे आधार कार्ड ऑप्शन चूज कर लेते हैं। उसके बाद बोलेगा proof of date of birth, तो हम यहाँ पे भी आधार कार्ड वाला ऑप्शन ही चूज कर लेते हैं। यानी कि तीन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, proof of identity, proof of address और proof of date of birth. ये तीनों डॉक्यूमेंट्स में आप आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं या अलग अलग डॉक्यूमेंट्स अगर आप देना चाहते हैं तो अलग अलग डॉक्यूमेंट्स भी आप अपलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे नीचे अगर हम आए तो यहाँ पे आपको हिम सेल्फ हर सेल्फ वाला ऑप्शन चूज कर लेना है और यहाँ पे प्लेस का नाम बताना है कि आप जिस जगह से फॉर्म को भर रहे हैं उस जगह का नाम आप यहाँ पे लिख दीजिए। जगह का नाम लिखने के बाद आपको एक फोटो अपलोड करना है जो कि 50 केबी से कम का होना चाहिए। जेपीईजी या जेपीजी फॉर्मेट में साढ़े तीन सेंटीमीटर इसका हाइट और अढ़ाई सेंटीमीटर इसका विड्थ होना चाहिए। तो हम यहाँ पे नो फाइल सिलेक्टेड है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम यहाँ से फोटो को सिलेक्ट करेंगे और अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे लोडिंग लेगा दो तीन सेकंड का और हमारा फोटो जो है ना वो सक्सेसफुली आप देखिएगा तो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है जो कि पचास केबी से कम का अपलोड करना है। इसका जो है ना साढ़े चार सेंटीमीटर विड्थ होना चाहिए और दो सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। तो हम फिर यहाँ पे नो फाइल सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना सिग्नेचर सेलेक्ट करेंगे और अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पे लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे मेरा सिग्नेचर भी अपलोड हो गया। अब यहाँ पे आपको जो है ना 300 केबी से कम में पीडीएफ फॉर्मेट में आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। अगर आप एक तीनों में आधार कार्ड ही ऑप्शन चूज किए हैं तो आपको एक ही पीडीएफ अपलोड करना है आधार कार्ड का। अगर तीनों में अलग अलग ऑप्शन चूज किए हैं तो यहाँ पे ऐड डॉक्यूमेंट्स के ऊपर क्लिक करके आपको तीन को डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट्स को पीडीएफ फॉर्मेट में बनाने के लिए आप गूगल ओपन कीजिएगा और गूगल पे आपको सर्च करना है जेपीजी टू पीडीएफ। जैसे ही आप जेपीजी टू पीडीएफ लिखेंगे आपके सामने यहाँ पे जो फर्स्ट वेबसाइट आएगा आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस टाइप का है, ये खुलेगा। यहाँ पे आपको सिलेक्ट जेपीजी इमेज के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद मान लीजिए आपकी जो भी इमेज को आप पीडीएफ में बनाना चाहते हैं उस इमेज को आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ से सिलेक्ट करना है। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद आप कन्वर्ट टू पीडीएफ के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर क्लिक करेंगे, आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पे अपलोड कर लीजिएगा। अपलोड करने के लिए आपको नो फाइल सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए ये मेरा पीडीएफ है, हम इसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे ये फिर लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद तीन चार सेकंड बाद आप देखिएगा यहाँ पे हमारा पीडीएफ यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स एक्सेप्टेड फॉर्मेट यहाँ पे पीडीएफ 300 साइज, यहाँ पे रिमूव का ऑप्शन है, इसका मतलब मेरा अपलोड हो गया है। अपलोड होने के बाद आप सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा enter Aadhaar first eight digit, यानी कि सबसे शुरू में आपसे आधार कार्ड का लास्ट का फोर डिजिट फिल कराया गया था। अब यहाँ पे आपको आधार कार्ड का लास्ट का एट डिजिट फिल करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, आपका नाम रहेगा। उसके बाद नीचे आना है, नीचे में आपको सब चीज देखते चलना है, जो भी डिटेल्स आपने फिल किया था वो सब यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा, जिसमें अगर आपको कोई सुधार करना है तो आप अभी सुधार कर सकते हैं। अगर इसमें दिखाया हुआ सारा डिटेल्स आपका सही है तो आप सिंपली प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको जो है ना अप्लीकेशन फी पे करना होगा, जो कि एक सौ सात रुपए का है। तो यहाँ पे आपको पेमेंट्स का माध्यम पूछेगा कि आप किस माध्यम से पे करना चाहते हैं। यहाँ पे है ऑनलाइन थ्रू पेटीएम के और ऑनलाइन थ्रू बिल्डेक्स। तो हम यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट थ्रू बिल्डेक्स के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे बताया जाएगा कि एक सौ छह रुपया नब्बे पैसा का आपको पेमेंट करना है। आपको सिंपली नीचे आना है और नीचे यहाँ पे डिक्लेरेशन को यहाँ पे टिक करना है। टिक करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड टू पेमेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ट्रांजेक्शन आईडी दिखाया जाएगा। आप पे कंफर्म के ऊपर क्लिक कीजिएगा। पे कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको सामने जो है ना यहाँ पे बिल्डेक्स खुलेगा। इस बिल्डेक्स में आप नेट बैंकिंग से, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से, क्यूआर से, वॉलेट से, जो भी माध्यम से आप पेमेंट करना चाहें उस माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। अब जैसे हम यहाँ पे कार्ड वाला ऑप्शन चूज किए हैं तो यहाँ पे मुझे अपना सोलह अक्षर का कार्ड नंबर फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक्सपायरी मंथ और ईयर फिल करना होगा। फिर यहाँ पे आपको सीवीवी फिल करना होगा और फिर यहाँ पे कार्ड होल्डर नाम फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओटीपी ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन आएगा, जिसमें आपको आपके कार्ड से जुड़े रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक छह अक्षर का ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पे डाल के सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पेज रिफ्रेश होगा। जितना देर आपसे टाइम लेगा उतना देर आपको कुछ नहीं करना है, ना तो रिफ्रेश करना है ना ही इसको कट करना है, बस यहीं पे आपको रुके रहना है। 10 से 15 सेकेंड बाद आपका जो है ना यहाँ पे ट्रांजेक्शन स्टेटस दिखाएगा, जिसमें आपको सक्सेस दिखाएगा और ट्रांजेक्शन रेफरेंस नंबर और आपका जिस डेट को आपने ट्रांजेक्शन किया है वो सब यहाँ पे दिखाएगा। सिंपली आपको नीचे चलना है। नीचे यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका टोकन नंबर और यहाँ पे आपका नाम और जेंडर ये सब दिखाएगा। और नीचे में आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन है, इस डिक्लेरेशन को आप यहाँ पे टिक कर दीजिएगा। डिक्लेरेशन टिक करने के बाद ऑथेंटिकेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑथेंटिकेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओटीपी जनरेशन का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
ओटीपी जनरेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका टोकन नंबर, आपका नाम और आपका आधार कार्ड का यहाँ पे नंबर दिखाया जाएगा और बोला जाएगा कि इसमें आप ओटीपी को यहाँ पे फिल कीजिए। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यू विथ ई साइन का ऑप्शन आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे आपको ये रिडायरेक्ट करेगा और फिर यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड का नंबर या वर्चुअल आईडी यहाँ पे फिल करना होगा और इस यहाँ पे चेकबॉक्स को यहाँ पे टिक करना होगा। और आधार कार्ड का नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे तो बोलेगा OTP sent on registered mobile number और ईमेल आईडी, मतलब आपके आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर हैं उस पर एक ओटीपी भेजा गया है। फिर से उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में लिखना है। ओटीपी को यहाँ पे लिखने के बाद आपको वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका पैन कार्ड सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। आप यहाँ पे देखिएगा लिखेगा thank you for using online facility for PAN application. अब आपका पैन कार्ड एप्लीकेशन जो है ना वो सक्सेसफुली आपने आवेदन दे दिया है। अब यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा, आपका पैन कार्ड का जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। ये जो आपका पैन एप्लीकेशन का पीडीएफ है इसमें बोला गया है कि आपको प्रोटेक्ट के लिए एक पासवर्ड लगाया गया है। ये पासवर्ड जो है आपका डेट मंथ ईयर यानी कि डेट ऑफ बर्थ आपका पासवर्ड है। इसमें कोई भी सिंबल नहीं लगाना है, बस डेट मंथ ईयर फिल कर देना है। डेट ऑफ बर्थ फिल करके जैसे ही आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे पैन कार्ड का एप्लीकेशन खुल जाएगा। इस एप्लीकेशन के सबसे ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है since the application is digitally signed using e sign KYC is not need the forward physical documents, यानी कि इसका फिजिकल डॉक्यूमेंट्स आपको कहीं भी भेजने की कोई जरूरत नहीं है। आपका पैन कार्ड आवेदन हो चुका है। इस पैन कार्ड को आवेदन देने के 10 से 15 दिन के भीतर आपके पोस्ट ऑफिस में फिजिकली पैन कार्ड आपके घर पे आ जाता है। उस पैन कार्ड को आप जहां पे चाहें, बैंक में चाहें या किसी डॉक्यूमेंट्स के तौर पे आप यूज कर पाएंगे।